आज एक ऐसे मज़ेदार आपके लिए स्ट्रेटेजी लाया हूँ जिसके तहत आप लगभग रोज बहुत सारा ज़बरदस्त पैसा कमा पाएंगे। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं, मैंने अपने सिस्टर के ब्लॉग का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप एक बार ज़रूर उसके ब्लॉग को चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। देखिए, आ, बहुत सारे होता है ऐसा कि हम स्ट्रैटेजीज तो बनाते हैं, स्ट्रैटेजीज पे हम फॉलो करने की कोशिश करते हैं, लेकिन आ, बहुत बार मेरे चैनल पे ऐसे आ, लोग कमेंट करते हैं कि अरे मैंने देखा है कल तो काम नहीं किया था, अरे आज तो काम नहीं किया। देखिए, कोई भी चीज़ हर रोज़ एक जैसा काम नहीं कर सकता है, लेकिन जब आप उसको दीर्घकाल तक उसको आप प्रैक्टिस करते हैं तब जाके आपको उस पर बिल्कुल भरोसा बैठ जाएगा। बात रही इस स्ट्रेटजी की जिसके बारे में अभी हम चर्चा करने वाले हैं, ये लगभग फरवरी महीने से शुरू हुआ है। चलिए मैं आपको बताना शुरू करता हूँ इसका समय क्या होगा, टाइम फ्रेम क्या होगा, सारी चीज़ को आप जान लेंगे। तो सबसे पहले हमारा जो टाइम फ्रेम है उसको हम सेट कर लेंगे पाँच मिनट पे। बहुत बार पूरा वीडियो लोग देखते नहीं हैं, एक दो मिनट देखते हैं और आके तुरंत कमेंट करते हैं, सर टाइम फ्रेम के बारे में तो आपने बताया ही नहीं, सर आपने एसएल के बारे में तो बताया नहीं। अरे मैं सब बताता हूँ, लेकिन आप पूरा वीडियो नहीं देखते और आप सोचते कि आपने पूरा देख लिया है और आप कमेंट करते हैं। तो मेरा आपसे अनुरोध है पूरा वीडियो को देखेंगे तो चीज़ें समझ में आएगी। तो हमारा टाइम फ्रेम है वो जो है पाँच मिनट मैंने सेट करके रखा है। अब हमें करना क्या है, हमें पूरे दिन भर ट्रेड नहीं करना है। आप चाहे तो बहुत से ऐसे सिलेक्टेड टाइम है जहां पे आप सिर्फ उस वक्त आएंगे, ट्रेड लेंगे और वापस चले जाएंगे। तो आपको आज के जो स्ट्रेटेजी है उस पर आपको क्या करना है, आपको ठीक ग्यारह बज के पचपन मिनट पे आना है। कितने बजे? ग्यारह बज के पचपन मिनट में, eleven fifty five A M. आप जैसे इस समय पहुंच जाते हैं आपको उस कैंडल को मार्क कर लेना है जो कैंडल ग्यारह बज के पचपन मिनट से लेके बारह बजे तक बनेगा। जो भी कैंडल बनेगा, जिस प्रकार भी कैंडल बनेगा, आपको उसको नोट कर लेना है, उसके हाई को और उसके लो को, और यही आपका होगा एसएल। दोबारा सुनिए, ग्यारह पचपन को जो कैंडल बनेगा, ग्यारह पचपन से लेके बारह बजे तक पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे, वही आपका होगा एसएल। उसके पूरे हाई और लो का आप नोट कर लेंगे। अगला कैंडल जो बनेगा बारह बजे से, बारह बजे जो कैंडल बनेगा, ट्वेल्व पीएम को जो कैंडल बनना शुरू होगा, जब उसने ग्यारह बजे ग्यारह बज के पचपन मिनट का जो कैंडल बनेगा उसके हाई को अगर वो ब्रेक करता है या उसके लो को अगर वो ब्रेक करता है तो आप यहाँ पर ट्रेड ले लेंगे। अगर उसके लो को ब्रेक करता है तो आप यहाँ पर ट्रेड ले लेंगे। मतलब कुल मिला के आपको उसके अगले कैंडल का इंतजार करना, मतलब बारह बजे का जो कैंडल रहेगा आपको उसका इंतजार करना है।
जैसे वो आगे निकल जाएगा आपको वहां पे ट्रेड ले लेना है। अगर नीचे की ओर मार्केट जा रहा है तो आपको पुट ऑप्शन ले लेना है, और अगर ऊपर की ओर जा रहा है क्रॉस करके तो आपको कॉल ऑप्शन ले लेना है। चलिए अब कहाँ तक आपको जाना है, आपका टारगेट कितना हो सकता है, अब इस बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। बहुत सारे लोग ना थोड़े कंफ्यूज हो जाते हैं, हमारा सर टारगेट हम अचीव नहीं कर पाते, 10-20 पॉइंट पे हम निकल जाते हैं, तो बड़ा टारगेट कैसे मिले। तो मैंने थोड़ी देर पहले भी एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने कहा कि टारगेट को अगर आपको ज़्यादा टारगेट चाहिए तो सबसे पहले आपको करना ये होता है कि एक रेड कैंडल बन गया आप तुरंत भाग जाते हैं, यही आपकी सबसे बड़ी गलती है। या आप कैंडल बन रहा है बन रहा है बन रहा है, ये, ये हरा ही है, लेकिन जैसे ही थोड़ा सा नीचे आता है, अगर आप 5 मिनट टाइम फ्रेम पे काम कर रहे हैं, मान लीजिए ये, ये कैंडल यहाँ पे बना और दूसरा कैंडल बनना शुरू हुआ, अचानक ये धीरे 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 ऊपर गया, अचानक ये नीचे आना शुरू होता है, आप सोचते हैं अरे ये तो कम हो रहा है, बस निकल जाओ। नए ट्रेडर्स यही करते हैं, उनको नीचे आता हुआ देख के ही उनकी हवा एकदम फूल जाती है, वो सोचते हैं कि बस अब मार्केट पूरा टूट के बिखर जाएगा, पहले ही जो 10-20 रुपए मिल रहा है लेके निकल लो। ऐसा नहीं सोचना है, पूरा कैंडल बनने दीजिए। ये पूरा कैंडल बन गया, आपने ट्रेड यहाँ पे ले लिया, ये कैंडल बना हरा, दूसरा कैंडल बना हरा, तीसरा कैंडल भी हरा बना, चौथा कैंडल अगर रेड बनता है उसको बनने दीजिए, एग्जिट मत करिए। एक कैंडल अगर रेड बन गया तो ये मत सोचिए कि बस अब तबाह हो जाएगा, सब कुछ नहीं होता तबाह। आप एक, एक रेड कैंडल पे मार्केट को जज मत करिए, इसलिए तो आपको कम प्रॉफिट मिलता है। एक कैंडल मिला ना, रुकिए जरा, अगला कैंडल देखिए क्या बनता है। अगला कैंडल अगर वहां से फिर से मैक्सिमम समय यही होता है, मार्केट कैसे चलता है, ऐसे ऊपर जाएगा, ऐसे नीचे आएगा, ऐसे ऊपर जाएगा, ऐसे नीचे आएगा। ये, ये जो नीचे आ रहा है ना, ये सब रेड है, ये सब रेड है। और आप कहां से, आपने यहाँ पे ट्रेड लिया, एक रेड बना और आपने यहाँ पे एग्जिट का झंडा उठा के भाग गए, यही तो गलती हुई। लेकिन मार्केट कहां तक जा रहा है, बहुत ऊपर जा रहा है। तो इसीलिए आपको एक रेड कैंडल से डरना नहीं है। रेड कैंडल बन रहा है, बनने दीजिए, आपको नेक्स्ट कैंडल का वेट करना है। अगर आप ऐसा जा रहा है, ये नीचे आए, रेड बना, यहाँ पे आप दोबारा देखेंगे फिर से ग्रीन बनेगा, किसी कारण से यहाँ पे ग्रीन नहीं, दोबारा आपको रेड दिखता है, अब आप निकल सकते हैं। इसका मतलब यहाँ पे अब सेलिंग प्रेशर बन रहा है, तो जब सेलिंग प्रेशर बन रहा है आप तो बिल्कुल निकल सकते हैं। और यही चीज नीचे की तरफ भी आपको, अ, लागू होगा। मतलब आपने अगर यहाँ पे ट्रेड लिया है और नीचे आ रहा है मार्केट, तो यहाँ पे नीचे आने के बाद फिर आपको एक ग्रीन कैंडल दिखेगा, ग्रीन कैंडल दिखा, फिर से मार्केट नीचे आएगा, फिर ग्रीन कैंडल दिखेगा। तो आपको एक ग्रीन कैंडल देख के भाग नहीं जाना है, आपको अगले कैंडल का वेट करना है। फिर आपको कब निकलना है, जैसे आप नीचे आ नीचे आ रहे, नीचे आते आते ये आप नीचे आए, नीचे आए, यहाँ पे एक ग्रीन कैंडल बना, आप रुक गए, और एक ग्रीन जैसे बना तो आपको ये समझ में आ जाएगा अभी यहाँ पे बाइंग प्रेशर बन रहा है, तो यहाँ से एग्जिट कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम देखते हैं। आइए थोड़ा सा बैक टेस्ट कर लेते हैं। तो ये 11:30 का है और ये 11:55 कहाँ है, ये 11:55 का, ये रेड वाला।
रेड वाला जो कैंडल है ये ग्यारह पचपन का, आप ध्यान से देखिए। हमें क्या करना था, मैंने आपसे क्या कहा, ग्यारह पचपन के कैंडल को बनने दीजिए, ये हमने बनने दिया। अच्छा, लाइव ट्रेड में बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं, सर आज बारह बजे वाला स्ट्रेटेजी लागू करें क्या, आज होगा क्या सर, आज एक बजे वाला। तो बहुत सारे लोग, देखिए लाइव ट्रेड में संभव नहीं ये सारी बातें करना, तो बेहतर है पहले से तैयारी कर लीजिए आप मेरे वीडियोस देख के। तो ये ग्यारह पचपन का कैंडल बन गया। हमने क्या किया, इसके हाई को और इसके लो को नोट कर लिया। अब हम इंतजार करेंगे कि जब इसको ब्रेक करेगा तो देखिए अगला कैंडल बारह बजे का बन रहा है, छोटा सा ग्रीन बना है, हम वेट करेंगे। अभी तक ब्रेकआउट नहीं हुआ ना ब्रेकडाउन हुआ है, लेकिन अगला ही कैंडल देख रहे हैं तो ये 12 बजे के कैंडल के ठीक ऊपर से शुरू हुआ और अच्छा खासा ऊपर जा रहा है। तो यहाँ से तुरंत हम ले लेंगे ट्रेड, और जैसे हम ट्रेड ले लेंगे, ट्रेड कहाँ से लेना है देख लीजिए ध्यान से, बिल्कुल यहाँ पे ट्रेड लेंगे। तो यहाँ पे जैसे ही लेते तो कम से कम आपको यहाँ पे ये, ये 50 पॉइंट का है, बहुत बड़ा नहीं है। तो आप कैसे डिसाइड करेंगे कि 50 पॉइंट में ही आपको ऐसे आपको निकल जाना है। ये ऊपर गया, मैंने आपसे क्या कहा, पहला कैंडल बन गया, बनने दीजिए, ये आप यहाँ पे, यहाँ पे आपने एंट्री की, बन गया। दूसरा कैंडल बना, रेड बना, रुकिए, रेड बनने के बाद रुक जाइए। अगला कैंडल क्या बना, फिर से ग्रीन बना, लेकिन ये ग्रीन कैसा बन रहा है, बिल्कुल उसी के माप का बन रहा है। तो इसका मतलब यहाँ पे मार्केट कंसोलिडेट करने वाला है। अगर ये ग्रीन कैंडल इससे और ऊंचा होता तो आप समझ सकते थे, लेकिन ये जो ग्रीन कैंडल बना वो बिल्कुल रेड के समान बना है। तो समझ जाइए कि ये जो तीन कैंडल आप यहाँ पे देख रहे हैं, वन टू एंड थ्री, ये तीनों कैंडल लगभग एक ही रेंज के हैं, मतलब मार्केट यहाँ से कंसोलिडेट ही कर रहा है। तो आपको तुरंत वहां से निकल जाना है ताकि आपका प्रीमियम डीके ना हो, भले ही पचास पॉइंट मिल जाए, लेकिन ऐसा हर रोज नहीं होगा सिर्फ पचास ही मिलेगा, आपको इससे कई ज्यादा मिल सकता है। एक बार, एक बार और बैक टेस्ट करते हैं, एक दूसरा दिन हम देख लेते हैं। ये हम आ गए, ये, ये ग्यारह पचपन, लेकिन यहाँ पे बारह बजे वाला ट्रेड मिला है, तो बारह बजे ये हमने इसका एसएल नोट कर लिया। तो पहला कैंडल, दूसरा कैंडल, तीसरा, चौथा, चार कैंडल तक वेट करिए। अगर मार्केट आपको ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन नहीं दे रहा, निकल जाइए बाहर, बहुत देर इंतजार करने की जरूरत नहीं है। हाँ, यहाँ से साढ़े बारह बजे थोड़ा सा यहाँ पे आया था, तो साढ़े बारह बजे आप यहाँ से कर सकते थे, सौ पॉइंट का यहाँ पे आप ले सकते थे। लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि बहुत देर आप यहाँ पे ट्रेड मत लीजिए, आप इंतजार जरूर कर सकते हैं। बारह बजे के बाद, मतलब साढ़े बारह बजे तक भी अगर आपको मिल जाता है, लेकिन मेरे हिसाब से तीन चार कैंडल के बाद आप वेट मत करिए, उस दिन स्ट्रैटेजी को छोड़ देंगे तो ज़्यादा बेहतर है। भले ही साढ़े बारह बजे, पौने एक बजे मिल जाए, लेकिन आपको पछतावा नहीं करना है, छोड़ दीजिए उस दिन का ट्रेड। तो मैं बिल्कुल इसके फेवर में नहीं हूँ कि साढ़े बारह बजे भी आप ले सकते हैं, यहाँ पे तो सौ पॉइंट बन रहा है, ये सौ पॉइंट का है, लेकिन मैं आपसे कहूँगा सिर्फ तीन चार कैंडल वेट करिए, चौथा कैंडल में अगर ट्रेड नहीं मिलता है छोड़ दीजिए। और बैक टेस्ट करके मैं आपको दिखा देता हूँ। ये बारह बजे ये का ये, ग्यारह ग्यारह पचपन का है, ये ग्यारह पचपन का रेड कैंडल है, इसका एसएल हमने नोट कर लिया है, ये आपके इसका हाई और इसका ये लो। अगला कैंडल बना है ये वाला रेड, ठीक है, ब्रेकआउट नहीं दिया है, लेकिन तीस यहाँ से आपको ब्रेकआउट ब्रेकडाउन मिल रहा है, तो यहाँ से आप खरीद लेंगे। यहाँ से खरीद के कहाँ तक जा रहे हैं, पहला रेड बनाए बनने दिया, फिर ग्रीन बनाया। मैंने आपसे क्या कहा, एक ग्रीन के लिए आप ट्रेड नहीं छोड़ेंगे, उसके बाद ही और एक रेड बना है, ठीक है, उसके बाद ग्रीन बना है, हम ट्रेड नहीं छोड़ेंगे, उसके बाद दूसरा ग्रीन बना है, जैसे दो ग्रीन आ जाएंगे हम वहां से निकल जाएंगे। तो जैसे यहाँ पे, तो कम से कम आपको यहाँ पे अच्छा खासा सत्तर अस्सी पॉइंट आपको मिल जाएगा। तो सत्तर अस्सी पॉइंट बहुत होता है, ठीक है। अब जब सत्तर अस्सी पॉइंट बहुत होता है तो आपको बहुत अच्छा खासा फायदा भी हो जाएगा। तो मुझे उम्मीद है आप जितना भी पीछे जाएंगे, लगभग हर रोज आपको बारह बजे वाला ना ट्रेड मिल जाएगा। लेकिन किसी दिन ना मिले तो बिल्कुल आके कमेंट बॉक्स में सर आज तो नहीं मिला। हर रोज मार्केट एक जैसा व्यवहार नहीं करता है, आपको इस चीज़ को मानना पड़ेगा। तो मुझे उम्मीद है आपको मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे होंगे, मुझे बहुत अच्छा कमेंट आ रहा है। और जाने से पहले बता दूं, मैंने डिस्क्रिप्शन में मेरे सिस्टर के ब्लॉग का मैंने लिंक दे रखा है, आप एक बार जाके चेक ज़रूर कर लीजिएगा। आपसे अगली वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।